आज हमको मालूम है कि हम चमत्कार और बाहर के जगत को बहुत पहले प्रणाम करते हैं और वहाँ तक पहुँचते पहुँचते बीच में तीन चार एजेंट आ जाते हैं। मेरा तो ऐसा भी बापू एक आकलन है कि यदि हम मीराबाई के साथ किसी का तुलना करना चाहें, करना नहीं चाहिए, फिर भी एक ऊंचाई पे दोनों को रखना है तो मीराबाई के साथ गंगा सती को रख सकते हैं। मीराबाई ने संघर्ष में से भक्ति का मार्ग लिया और गंगा सती जी ने एकदम सरलता में से भी भक्ति का मार्ग लिया। ऐसा नहीं है कि जब दुख पड़ता है तभी ईश्वर याद आता है। बहुत अच्छा सा उनका परिवार चल रहा था। कहड़ संग कलुभा गोहिल के साथ उनके मैरिज हुए थे। I am talking about 1864, 1864 की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन बहुत अच्छा ये हुआ कि कहड़ संग और गंगा सती दोनों धर्म परायण थे और बहुत ही अपना जीवन पूरा दिन वो ईश्वर सेवा में व्यतीत करते थे। गांव में कोई डिस्टर्ब ना करे इसलिए गांव से बाहर लेकर एक छोटी सी जमीन पे उन्होंने मकान बनाया। वहां भजन प्रभाव चलता था, वहां पे संतों की सेवा पूजा चलती थी और उनका गुजरा चलता था। कहा जाता है कि कहड़ संग, that means Ganga सती जी के जो पति है, उनको बहुत ही मिरेक्युलस एक्सपीरियंस हो रहे थे अपने लिए। ऐसे एक्सपीरियंस जब होते हैं तो वो चिंता का भी कारण होता है। He was very sure कि मैं ये सब कर रहा हूं या मुझे को जो हो रहा है वो पब्लिक में नहीं जाना चाहिए। क्यों नहीं जाना चाहिए? लोग वो चमत्कार को पकड़ेंगे और मेरा जो ऊपर वाला है उनको छोड़ देंगे। आज हमको मालूम है कि हम चमत्कार और बाहर के जगत को बहुत पहले प्रणाम करते हैं और वहां तक पहुंचते पहुंचते बीच में तीन चार एजेंट आ जाते हैं। तो उन्होंने वो एक्सपीरियंस किया था, बहुत कर रहे थे, लेकिन वो किसी को पब्लिक नहीं किया था। लोग उनकी हंसी भी उड़ा रहे थे। वो जब आ रहे थे एक दफा खेत में से अपना काम निपटा के, तो रास्ते के बीच में एक गाय थी, वो अनकॉन्शियस होके पड़ी थी, मर रही थी। तो गांव लोगों ने उनका थोड़ा मजाक करके कहा, ये कहड़ संग को बोलो, वो उनके पास ऐसी विद्या है, वो जीवित कर देगा।
बस यही मोमेंट थी कि जब कौड़ सिंह को लगा कि गाँव को जो बोलना है वो बोले, ये गाय को ज़िंदा करना मेरा कर्तव्य है, और जाके उन्हें हाथ फिराया और गाय जीवंत हो गई। हो गई तो हो गई, लेकिन गाँव लोगों ने उनके ढोल पीटने शुरू कर दिए। This was not familiar to Kahal Sangh, he was disturbed. उन्होंने कहा कि ये तो बहुत गलत हो गया, मेरे पास ये शक्ति है, ये मेरे को भी नहीं मालूम होना चाहिए, अभी तो गाँव लोगों को मालूम हो गया। He was so conscious about it. तो उन्होंने जाके गंगा सती को बोला कि I understand कि मैंने गलती कर दी है, मेरे से नहीं होना चाहिए था, I would like to leave, मैं देह छोड़ना चाहता हूं। पान गंगा सती के साथ कहड़ संग और गंगा सती का जब मैरिज हुआ तब उनके साथ हमारे काठियावाड़ में वडारण कहते हैं, ऐसी एक कन्या आई थी, उनका नाम था पानबाई। वो भी आध्यात्मिक थी। कैसा अच्छा था संयोग था कि तीनों लोग अध्यात्म से थे। तो हुआ ये कि जैसे कहड़ संग ने कहा कि मैं देह त्याग करना चाहता हूं, गंगा सती ने कहा मैं भी देह त्याग करना चाहती हूं। तुरंत उसने बोला अभी तेरा काम पूरा नहीं है, हमारे साथ पानबाई है, उनको आत्मबोध कराना तेरा काम बाकी है। अभी मैं जा रहा हूं, जब ये काम पूरा हो जाए तो तुम भी देह छोड़ देना। इतना बोलते ही कहड़ संग ने देह त्याग कर दिया। दूसरे दिन से गंगा सती को ये मालूम होने लगा कि मेरा काम अभी शुरू करना चाहिए। She started एक एक भजन रोज के, एक एक भजन। उसी वक्त पे वहां एक हरिजन साधु थे भूधरनाथ जी, वो वहां रहने आए थे, वो लिखने लगे। तो रोज एक भजन का लेसन वो पानबाई को दे रहे थे, पानबाई उनको समझ रही थी। 52 डेज होने के बाद, 52 भजन होने के बाद गंगा सती ने कहा कि मेरे को जो बताना था मेरे पास था, वो मैंने दे दिया, मेरा काम पूरा, अभी मैं दे छोड़ रही हूं। आप समझ लीजिए सर, मैंने एक कथा में भी आगे कहा था कि बच्चों के सामने जब वो ऑनलाइन क्लासेस से या मोबाइल के यूट्यूब से टायर्ड होके बैठते हैं तो ऐसी छोटी सी बात हम रख दें तो उनका विस्मय बहुत बढ़ेगा और they will back to our shastra.
ये चमत्कार नहीं है, ऐसा हो सकता है। कहने पर ही गंगा सती ने देह त्याग कर दिया उसी वक्त। और तीन दिन में पानबाई को लगा कि मैं तो आई थी गंगा सती के साथ, गंगा सती आई थी कौल संघ के साथ, अभी कौल संघ नहीं है, गंगा सती नहीं है, तो मेरा होना क्यों जरूरी है। जैसा वो सोचा उसी दिन पानबाई का भी देह त्याग हो गया। वो जगह पे आज तीनों लोगों की समाधि है। मैं अभी यहाँ आने के पहले ही वो जगह पे फिर से गया था। कहते हैं कि कौल संघ ने खुद ने एक हनुमान मंदिर वहाँ बनाया था, ऐसा करके वहाँ रखा है। कोई बता रहे थे कि जब पूज्य बापू वहाँ पधारे थे तो उन्होंने भी यहाँ पे ये प्रार्थना रखी थी। मेरा कहना कुछ और नहीं है, मैं समझता हूँ कि जैसा एक्सपीरियंस पौंडीचेरी में बच्चे को मिलता था वो मिलना जरूरी है। ऐसे ही एक्सपीरियंस में से हम अंदर जाके अंदर जो पड़ा है उनके साथ अनुसंधान कर सकते हैं। Last but not the least, हम सब लर्नेड पर्सन हैं। We know very well, we read very well, but I would like to request all of you to nurture your next generation in that way that we should not have to give the slogans for Hinduism or some things about Hinduism. Tell them very small stories of all these things. I would like to refer nowadays Upanishad Ganga करके एक YouTube में चिन्मय मिशन का सीरियल चल रहा है, very unique one, you can search it. और एक एक एपिसोड ऐसे हैं कि आपके छोटे तीन साल के बच्चे से लेकर तेरह साल तक का बच्चा सामने बैठता रहेगा। This is the message. I am very happy कि आज ढलती संध्या पर मैं आपके सामने ये शब्द रख रहा हूँ। मैं बापू का अनुग्रह व्यक्त करता हूँ कि मेरी वाणी को यहाँ पे स्थान मिला। जय श्री राम।